हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो के साथ में। इस वाली वीडियो में आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि सिक्योरिटी premium रिजर्व में जब एंट्रीज होती हैं, जनरल एंट्रीज होती हैं आपकी, सिक्योरिटी premium रिजर्व जब जनरल एंट्रीज में आता है तो हम हम आज की वीडियो में वो डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, सिक्योरिटी premium जैसा मैंने आपको बताया था, सिक्योरिटी premium रिजर्व क्या होता है, जब फेस वैल्यू से हम ज़्यादा पैसा मांग रहे होते हैं, जब फेस वैल्यू से हम ज़्यादा पैसे मांग रहे होते हैं तो उसी चीज़ को क्या बोलते हैं, सिक्योरिटी premium बोलते हैं। ठीक है, तो सिक्योरिटी premium मतलब क्या हो गया, कंपनी के लिए फायदा हो गया एक तरह से, <clears throat> क्योंकि कंपनी की फेस वैल्यू थी दस, कंपनी मांग रही है पंद्रह रुपए, जो ये पांच एक्स्ट्रा रुपए मांग रही है ये किस चीज के मांग रही है, अपनी गुडविल के मांग रही है, जिसको हम सिक्योरिटी premium रिजर्व बोलते हैं। <clears throat> तो याद रखिएगा, नॉमिनल का रूल आपको पता होगा। ठीक है, नॉमिनल का रूल देखिए, अब एंट्री क्या हो जाती है, share allotment account debit to share capital to security premium. एक चीज आपने यहाँ पे नोटिस करी होगी कि जो सिक्योरिटी premium रिजर्व है ये ड्यू के टाइम पे आ रहा है। सिक्योरिटी premium रिजर्व किसके टाइम पे आ रहा है, ड्यू के एंट्री के टाइम पे आ रहा है। देखिए, ड्यू के एंट्री के टाइम पे क्यों आता है सिक्योरिटी premium रिजर्व? ड्यू के एंट्री के टाइम पे इसलिए आता है क्योंकि जो पहले आपको बताना पड़ेगा शेयर होल्डर को कि भाई आप एक्स्ट्रा पैसे मांग रहे हो उनसे। जैसे फॉर एग्जांपल कोई ट्यूशन वाला है, कोई ट्यूशन पढ़ा रहा है, वो मान, सपोज मान लो कि वो हजार रुपए फीस ले रहा है स्टूडेंट से, ठीक है, एक सब्जेक्ट के हजार रुपए फीस ले रहा है और वो नेक्स्ट महीने से फीस बढ़ाने वाला है, तो पहले वो स्टूडेंट को बताएगा ना कि भाई मैं आपकी जो फीस है वो हजार नहीं बारह सौ रुपए रखने वाला हूं, ठीक है, तो उसके बाद उससे पैसा मिलेगा। तो इसमें इस, इसीलिए क्या होता है, पहले हमें ये जो सिक्योरिटी premium होता है ये ड्यू के टाइम पे आता है, पहले हमें उसे बताना पड़ता है शेयर होल्डर्स को कि भाई हम आपसे गुडविल का पैसा मांगने वाले हैं या मांग रहे हैं। तो इसीलिए जो सिक्योरिटी premium होता है उसका पैसा आपको किसमें दिखाना पड़ता है, ड्यू के टाइम पर आता है सिक्योरिटी premium का पैसा। ठीक है, सिक्योरिटी premium का पैसा कहाँ आता है, ड्यू के टाइम पे आता है। और ये क्रेडिट साइड आता है, किस साइड आता है, क्रेडिट साइड आता है। क्रेडिट साइड क्यों आता है, as per nominal rule. Nominal rule क्या होता है <clears throat> कि debit all expenses and losses और credit all income and gains. तो सिक्योरिटी premium कंपनी के लिए क्या है, फायदा है, इसीलिए तो जो सिक्योरिटी premium है वो भी किसमें आ रहा है, आपका क्रेडिट में आ रहा है। इसके बाद कुछ नहीं, आपने बस पैसा रिसीव करके दिखा देना है इसका। यहाँ पर क्या हो, पैसा आप रिसीव कर दोगे। जैसे शेयर अलॉट मान लेते हैं कि पचास हजार के shares थे, पचास हजार, और अलॉटमेंट थी दो की, तो यहाँ पर अलॉटमेंट कितने की थी, दो की। तो यहाँ पर देखिए सिक्योरिटी premium का अलग से बताया। चलो अब इसका आप आगे न्यूमेरिकल कराऊंगा, बस आप यहाँ पर एंट्रीज देख लेना। अभी आगे इसके मैंने काफी सारी चीजें न्यूमेरिकल्स वगैरह इसमें रखे हुए हैं, तो ध्यान रखिएगा। तो आपको याद रखना, जब पैसा मिलेगा अगली बार तो वो सिक्योरिटी premium और जो share capital में आपने पैसा मांग रखा होगा उन दोनों के साथ में आपको पैसा मिलेगा रिसीव के टाइम पर। ठीक है, अब जो <clears throat> ये premium होता है ना, ये premium अलग अलग तरीके से मांगते हैं कंपनी, मतलब कि आपके अलग अलग तरीके के क्वेश्चंस आते हैं, वो यहाँ पर मैंने आपके लिए रखे हुए हैं कि आपको फाइनल Call कैसे निकालनी होगी जब सिक्योरिटी premium क्वेश्चन में गिवन होगा। तो इस तरीके से देखते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन पढ़िए, जैसे Sumit limited issue 45,000 shares of 10 each at a premium of rupees two, ठीक है, at a premium of rupees two. अब यहाँ पर देखिए <clears throat> कि एप्लीकेशन तीन की है, अलॉटमेंट दो की है, फर्स्ट Call तीन की है और सेकंड Call दो की है। तो आप देखेंगे कि टेन ईच का था और ये तो दस पूरा हो गया है, तो premium किसमें रहेगा? तो premium ध्यान रखिएगा, premium अगर क्वेश्चन में गिवन ना हो, premium क्वेश्चन में अगर गिवन ना हो कि किस Call में है, फर्स्ट Call में है, सेकंड Call में है, तो आप हमेशा मान के चलेंगे वो किसमें है, अलॉटमेंट में। अगर premium के बारे में कोई इंफॉर्मेशन गिवन नहीं होती है कि वो किस Call में आएगा, तो आप बाय डिफॉल्ट मान के चलेंगे कि वो किसमें आएगा, अलॉटमेंट में आएगा, ठीक है। तो ये वाला क्वेश्चन कर लेते हैं हम। ये वाला क्वेश्चन में देखिए क्या है, यहाँ पर अब बोला नहीं गया है किसमें है premium, तो हम क्या मान लेंगे, अलॉटमेंट में है premium. तो इसकी एंट्री क्या हो जाएगी आपकी, फोर्टी फाइव थाउजेंड आपके shares थे, तो यहाँ पे लिखना पड़ेगा आपका फोर्टी फाइव थाउजेंड। पहले जहाँ पे दो, दो एंट्रीज होती है हम वहाँ से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। Forty five thousand into premium कितने का है, दो रुपीज का। अलॉटमेंट कितने की है, दो रुपीज की, ठीक है। दो और दो कितना हो गया, ये पैंतालीस पैंतालीस नब्बे हजार हो गया, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी कितना हो गया, नब्बे हजार हो गया, और ऊपर कितना हो जाएगा, एक लाख अस्सी हजार हो जाएगा। और आप पैसा भी रिसीव कितना करेंगे, <clears throat> एक चीज ध्यान रखिएगा, जो यहाँ शेयर अलॉटमेंट में अमाउंट लिखी जाती है ना, जो यहाँ पर शेयर अलॉटमेंट में अमाउंट लिखी जाती है वो ही हम पैसा रिसीव भी करते हैं। तो यहाँ पर कितनी लिखी गई है, एक लाख अस्सी हजार, तो बैंक में भी कितनी लिख देंगे हम, एक लाख अस्सी हजार, ठीक है, एक लाख अस्सी हजार। ये प्रो अलॉटमेंट में के, जो प्रो राटा अलॉटमेंट होता है उसमें थोड़ा सा चेंज हो जाता है, तो वहाँ पर मैं आपको बताऊँगा कि यह वाली अमाउंट क्यों नहीं लिखते या फिर कैसे कैसे करते हैं। इतना आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। इसके बाद चलते हैं आगे वाले क्वेश्चंस पर। अब देखिए premium निकालने का ना वो कई बार क्वेश्चंस में अलग अलग तरीके से बोलता है। मैंने आपको premium के अलग अलग केसेस इसमें लेकर आया हूँ कि आप कंफ्यूज ना हो। जैसे देखिए इस वाले क्वेश्चन पढ़िए कि राम ने इशू करे हैं twenty thousand shares ten each के at a premium of rupees two. यहाँ पर premium कितना बोला हुआ है, रुपीज टू बोला हुआ है, ठीक है। अब क्या करना है, अब देखिए एप्लीकेशन दो की दे रखी है और premium कितने का था, दो का था। यहाँ पे premium कितने का है, दो का है, और अलॉटमेंट कितना दे रखा है, पांच की। और इसमें क्या बोला हुआ है, इंक्लूडिंग premium है। इसमें क्या बोला हुआ है, इंक्लूडिंग premium है। पिछला वाला जो क्वेश्चन था आप देखेंगे यहाँ पर, पिछला वाला जो क्वेश्चन था उसमें इंक्लूडिंग premium नहीं था, हमने बाहर से अलग से हटकर डाला था उसमें premium, ये एक्सक्लूडिंग premium था। फिर बाद में हमने जाके अलॉटमेंट में पुट करा था। इस वाले Call में, इस वाले क्वेश्चन में देखेंगे आप पहले वाले में, तो इसमें इंक्लूडिंग premium ऑलरेडी बोल रखा है, यानी कि पांच में से जो दो है वो क्या है, premium है। तो आप इस Call को ऐसे लिखेंगे, हमेशा ध्यान रखिएगा, पाँच में से यानी कि तीन जो ओरिजिनल Call है और जितना premium होता है वो बाद में आता है, ठीक है। इसे आप इस तरीके से लिखेंगे। ओरिजिनल Call कितने की है, premium हटा के तीन रुपए की, और premium कितने का है, दो रुपए का है। तो फाइनल Call बतानी है आपने, फाइनल Call यहाँ पर कितनी होगी। तो ध्यान रखिएगा premium हटाकर हमेशा फाइनल Call निकालिएगा, premium हटाकर, premium के साथ में निकालेंगे तो भी निकल जाएगा कि यार टोटल वैसे तो बारह हो रही है तो लास्ट वाली कौन टोटल कर लेते हैं हम, दो और पाँच सात हो गए, सात और तीन दस हो गए, तो फाइनल Call दो रुपए की होगी। बट आपने ऐसे नहीं निकालना है। कंपनी कई बार क्या करती है, लास्ट वाली Call मांगती ही नहीं है, या फिर वो बोलती है कि फर्स्ट Call तक ही पैसा मांग रखा है, तो वहाँ पर थोड़ी सी गड़बड़ हो जाएगी, ठीक है। तो आपने क्या लिखना है, हमेशा premium को हटाकर अपनी Call निकालनी है। तो यहाँ पर ये कितनी हो गया, एप्लीकेशन दो की हो गई, जैसा मैंने आपको बताया पाँच में ओरिजिनल Call कितने की थी, तीन की थी, दो के premium को हटा के तो दो ये हो गया, तीन ये हो गया, पाँच, और ये कितना हो गया तीन, और तो फाइनल Call कितने रुपए की हो जाएगी, दो रुपए की हो जाएगी, ठीक है। फाइनल Call कितने रुपए की हो जाएगी, दो रुपए की हो जाएगी। <clears throat> इसके बाद इस वाले क्वेश्चन पे आते हैं। इसमें देखिए इस क्वेश्चन में क्या है, Prachi limited issue ninety thousand shares of ten each at a premium of rupees five, application तीन की है, अलॉटमेंट तीन की है, फर्स्ट Call चार की है, इंक्लूडिंग premium rupees to. तो फर्स्ट, सेकंड Call कितने की होगी, यहाँ पर सेकंड Call कितने की होगी ये बता रख, ये बताना है आपने। तो देखिए एप्लीकेशन तीन की है, <clears throat> पहले तो देख लो premium कितने का है, पांच रुपए का है। Premium कितने का है, पांच रुपए का, उसमें से दो तो आ गया आपका फर्स्ट Call में, बचा कितना, तीन। और जैसा मैंने आपको बताया था क्वेश्चन में अगर कोई इंफॉर्मेशन गिवन नहीं है premium के बारे में तो बचा हुआ premium कहाँ चल जाएगा, जो बचा हुआ तीन का premium है वो आ जाएगा यहाँ पर, बचा जो premium है वो आ जाएगा यहाँ पर। और लास्ट Call कितने की हो जाएगी, तीन ये हो गई एप्लीकेशन, तीन ओरिजिनल ये हो गई, तीन और तीन छः, और चार में से दो का premium था तो ये कितना हो जाएगा टू प्लस टू, तो तीन तीन छः दो आठ, फाइनल Call कितने रुपीस की हो जाएगी, दो रुपये की हो जाएगी, ठीक है। आप अलग ऐसे भी करके निकाल सकते थे, मतलब टोटल करके तीन और ये कितना हो गया छः और तीन कितना हो गया नौ, नौ और चार कितना हो गया तेरह, तो बची हुई Call कितनी आ गई दो। बट मैंने आपको बोला premium हटाकर आप Call निकालिएगा, ठीक है, premium हटाकर आपने Call निकालनी है। इसके बाद <clears throat> ये जो सेकंड क्वेश्चन है, फर्स्ट वाले का सेकंड क्वेश्चन है, इसका आंसर आपने नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है कि फाइनल Call कितने की आएगी। जैसे प्रेरणा लिमिटेड इशू है, फोर्टी थाउजेंड shares इसने इशू कर रखे हैं टेन ईच के at a premium of rupees four, at a premium of rupees four. Application तीन की है, अलॉटमेंट चार की है, including premium rupees two, including premium rupees two. और जो फर्स्ट Call है वो इंक्लूडिंग उसमें क्या है, एक रुपए का premium इंक्लूड है, और फाइनल Call इसने बैलेंस बोला हुआ है। यहाँ पर फाइनल Call क्या बोला हुआ है, बैलेंस है।
कि आपने खुद निकालनी है और जो फाइनल कॉल आएगी आपकी उसमें बचा हुआ premium भी है। तो आपने मुझे बताना है कि टोटल कॉल कितनी होगी फाइनल और उसमें से premium कितना है और ओरिजिनल कॉल कितनी निकल कर आएगी आपकी। ये आपने नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है कि फाइनल कॉल कितनी निकल के आएगी। ये फर्स्ट क्वेश्चन का सेकंड पार्ट है, फर्स्ट क्वेश्चन का सेकंड पार्ट आपने मुझे बताना है, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन का सेकंड पार्ट आपने मुझे बताना है। इसके बाद चलते हैं हम नेक्स्ट टॉपिक पे। जो नेक्स्ट टॉपिक है हमारा वो है कॉल इन एरर। जो नेक्स्ट टॉपिक है हमारा वो क्या आ जाता है, कॉल इन एरर आ जाता है। नेक्स्ट टॉपिक जो आ जाता है हमारा वो क्या आ जाता है, call in error. Call in error देखिए क्या होता है। कॉल इन एरर ये होता है कि जे, जैसे शेयर होल्डर्स हैं कंपनी में, बहुत सारे शेयर होल्डर्स होते हैं, तो उसमें से कोई एक जना, कोई दो जने या फिर कुछ जने जब पैसे नहीं देते हैं कॉलों के, तो उसे बोलते हैं कॉल इन एरर। उसे क्या बोलते हैं हम, कॉल इन एरर। जब कुछ जने या फिर कुछ जो बंदे होते हैं जिन्होंने पैसे देने होते हैं, जब वो पैसे नहीं देते हैं, जब वो पैसे नहीं देते हैं तो उन्हें क्या बोलते हैं, कॉल इन एरर बोलते हैं हम। उन्हें क्या बोलते हैं, कॉल इन एरर बोलते हैं। जब जिन, अ, कोई पर्सन होता है उसने कंपनी के शेयर कॉल के पैसे देने होते हैं और जब वो पैसे नहीं देता है तो उसे बोलते हैं कॉल इन एरर। अब कॉल इन एरर देखिए, जैसे मैंने आपको premium बताया था, premium आपके लिए फायदा होता है, premium आपके लिए क्या होता है, फायदा होता है। <clears throat> तो वैसे कॉल इन एरर क्या हो जाएगा आपके लिए, नुकसान हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर कंपनी को पैसे नहीं मिल रहे हैं। चाहे एक पर्सन नहीं देगा तो जो पैसे नहीं देगा उतने तो कंपनी को नहीं मिल रहे हैं ना यार, तो ये आपके लिए क्या हो जाएगा, ये आपके लिए हो जाएगा कॉल इन एरर, यानी कि आपके लिए हो जाएगा नुकसान। और नुकसान हो जाएगा तो मैंने आपको बताया नॉमिनल का रूल ध्यान रखिएगा कि नॉमिनल का रूल क्या बोलता है, debit all expenses on losses. तो ये किस में, ये कॉल इन एरर जो किस जगह आएगा वो आएगा डेबिट में, वो किस जगह आएगा, डेबिट में। बट इसके लिए कंडीशन है, इसके लिए क्या है, कंडीशन है कि जैसा आपने सिक्योरिटी premium देखा था, सिक्योरिटी premium तो आया था यार आपका <clears throat> ड्यू के टाइम पे, बट जो कॉल इन एरर आ रहा है वो आ रहा है आपका रिसीव के टाइम पे। अब ऐसा क्यों? तो ये ऐसा इसलिए है कि जब कोई पैसा नहीं देगा तो वो हमें कब पता चलेगा, जब उसकी रिसीविंग की डेट आएगी। जब उसकी किसकी आएगी, रिसीविंग की डेट। जब हम मांगेंगे तब नहीं पता चल जाएगा हमें कि ये बंदा पैसा नहीं देने वाला। जब हम लेने जाएँगे उससे पैसे, या फिर डेट आ जाएगी कि मैच्योरिटी की, भाई आपकी डेट आ चुकी है, आपने पैसे देने हैं अब इंस्टॉलमेंट के, तो तब वो पैसे नहीं देगा तो हमें तब पता चलेगा। ड्यू के टाइम पे नहीं पता चलेगा हमें कि कोई पैसा देने वाला है या फिर नहीं देने वाला है। किसी के माथे पे तो नहीं लिखा रहता है कि ये डिफॉल्ट करने वाला है या डिफॉल्टर है। तो याद रखिएगा, तो जो कॉल इन एरर आता है वो हमेशा किसके टाइम पे आएगा, रिसीव्ड की एंट्री के टाइम पे आएगा, ना कि ड्यू की एंट्री के टाइम पे। ठीक है, तो ड्यू, ड्यू की एंट्री तो आपकी सेम रहेगी, share allotment account debit to share capital. जो रिसीव की एंट्री है वो क्या हो जाएगी आपकी, bank account debit, call in error account debit to share allotment account. ठीक है, टू शेयर अलॉटमेंट अकाउंट। ये हो गया आपका कॉल इन एरर की एंट्री। इसके मैं एक और चीज बता देता हूं मैं आपको कि कॉल इन एरर अगर कोई करता है, कॉल इन एरर अगर कोई करता है तो उसके लिए क्या प्रोविजन है। अगर आप एक शेयर होल्डर है वो कॉल इन एरर कर रहा है, ठीक है, मतलब उसने एक कॉल नहीं दी, तो उसे कितने परसेंट का इंटरेस्ट रेट देना पड़ेगा कंपनी को? उसे दस परसेंट का इंटरेस्ट चुकाना पड़ेगा अपनी कैपिटल, मतलब कि जो उसकी share capital है उसके ऊपर, उसके ऊपर क्या चुकाना पड़ेगा, उसे दस परसेंट इंटरेस्ट देना पड़ेगा, ठीक है। ये जो पहले कॉल इन एरर का इंटरेस्ट था प्रीवियसली ये पांच परसेंट हुआ करता था, अब इसे बढ़ाकर कितना कर दिया गया है, टेन परसेंट कर दिया गया है। तो आपने इस पांच परसेंट को नहीं देखना है, आपको किसको देखना है, दस परसेंट को। ये एक नंबर के जो एमसीक्यूज आ सकते हैं उसमें बन सकता है कि कॉल इन एरर का इंटरेस्ट रेट कितना होता है, तो आपने ध्यान रखना है कॉल इन एरर का इंटरेस्ट रेट कितना होता है, दस परसेंट होता है, ठीक है। इसके बाद कॉल इन एरर का एक क्वेश्चन कर लेते हैं। कॉल इन एरर का क्या कर लेते हैं, क्वेश्चन कर लेते हैं। देखिए सेकंड क्वेश्चन पढ़िए। सेकंड क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि Rahul limited issue fifty thousand shares of ten each, application तीन की, अलॉटमेंट दो की, फर्स्ट कॉल तीन की, सेकंड कॉल दो की। और उसके बाद एक इसने पॉइंट लिखा हुआ है, उसने क्या लिखा हुआ है, पॉइंट लिखा हुआ है कि मोहित एक शेयर होल्डर था जिसने अप्लाई करे थे तीन हजार shares. यहां पर अप्लाई अलॉट की बात मत सोचिएगा, यहां पर मैं आपको सिर्फ अभी कॉन्सेप्ट क्लियर करा रहा हूं कि, अ, जो कॉल इन एरर है उसकी एंट्रीज कैसे पास करी जाती है और जो कॉल इन एडवांस है उसकी एंट्रीज कैसे पास करी जाती है। क्योंकि जब मैं आपको ओवर सब्सक्रिप्शन पढ़ाऊंगा तो आपका ये बेसिक कॉन्सेप्ट जो है कॉल इन एरर और कॉल इन एडवांस का ये क्लियर हो चुका होगा, ठीक है। तो अब यहाँ पर क्या है, मोहित एक शेयर होल्डर है जिसने अप्लाई करे थे तीन हजार shares और वो उसने क्या नहीं दिए, उसने अलॉटमेंट भी नहीं दी है और कॉल मनी भी नहीं दी है, उसने अलॉटमेंट भी नहीं दी है और कॉल मनी भी नहीं दी है। तो इस वाले केस में हम कैसे करेंगे, देखिए क्वेश्चन मैं आपको सिर्फ अलॉटमेंट का बता रहा हूं, बाद बाकी की एंट्रीज आपने खुद कर लेनी है, इजी है। देखिए इशू कितने करते हैं, पचास हजार, तो यहाँ पे और अलॉटमेंट कितने की है, दो की, तो पचास हजार इंटू दो आएगा यहाँ पर, पचास हजार इंटू दो आएगा तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, ये वन लाख हो जाएगा। यहाँ पर कितना हो जाएगा, ये वन लाख, यहाँ पर भी वन लाख। तो जब अलॉटमेंट में रिसीव करने की बारी आएगी तो यहाँ पर भी कितना आएगा, वन लाख आएगा। बट देखिए कि क्या अब यहाँ पर कॉल इन एरर में हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे, तो याद रखिएगा सबने तो पैसे दे दिए, सिर्फ एक शेयर होल्डर ने दी, नहीं दिए, उसका नाम है मोहित। और मोहित के पास में कितने shares थे, तीन हजार के shares थे। तो तीन हजार के shares और कॉल कितनी थी आपकी, कॉल थी अलॉटमेंट की दो की। तो आप बस आपने यहाँ पर कुछ नहीं करना है, यहाँ पे तीन हजार इंटू दो करना है और यहाँ पर आ जाएगा आपका छह हजार, ठीक है। यहाँ पर कितना आ जाएगा आपका, छह हजार आ जाएगा। तो एक लाख में से छह हजार आपने माइनस करना है और ऊपर अमाउंट लिख देनी है, यानी कि नाइन्टी फोर थाउजेंड आपने अमाउंट यहाँ पर लिख देनी है। ये हो गया आपका अलॉटमेंट का। ऐसी आपका फर्स्ट कॉल की भी एंट्रीज हो जाएंगी। फर्स्ट कॉल की ड्यू की एंट्री आपकी सेम रहेगी, फर्स्ट कॉल की ड्यू की एंट्री आपकी सेम रहेगी। और जो रिसीव की एंट्री होगी, उसमें क्या लिख दोगे आप? Bank account debit, call in arrear account debit to share first call. और Call in arrear में किससे मल्टीप्लाई करोगे? जो फर्स्ट कॉल की ये तीन रुपीज है ना, यानी कि तीन हजार इंटू तीन करोगे और यहाँ पर आ जाएगा नौ हजार और यहाँ पर आएगा डेढ़ लाख उसके, तो डेढ़ लाख में से नौ हजार माइनस करना और बचा हुआ one lakh forty one thousand जो है वो बैंक में लिख देना शेयर फर्स्ट कॉल की एंट्री में। ऐसी आपने सेकंड कॉल की भी एंट्री कर लेनी है, ठीक है। ये मैं बिल्कुल करके इसलिए नहीं बता रहा हूँ क्योंकि यार लास्ट चल रहा है आपका पेपर आने वाले हैं बिल्कुल बोर्ड्स के, ठीक है। तो इस वजह से मैं इतना एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि आप इतना आता होगा आपको, ठीक है। नहीं आता होगा तो आप बता देना यार, मैं आपको और डीपली बता दूंगा, ठीक है। और हाँ, एक चीज बताना भूल गया कि आपके लिए Telegram channel बना दिया है, वहां पर मैं आपको क्वेश्चंस दूंगा, आपको आंसर्स भी वहां पे बता दूंगा, हार्ड हार्ड क्वेश्चन सॉल्व कराने वाला हूँ। उस ग्रुप का लिंक टेली, टेलीग्राम का जो ग्रुप है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो वहां से आप उसे भी ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। इतना समझ में आ गया, ये आपका Call in arrear खत्म हो गया, ये आपका क्या हो गया, Call in arrear खत्म हो गया। इसके बाद चलते हैं जो नेक्स्ट टॉपिक आता है हमारा, इसके बाद चलते हैं हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक आता है वो आता है Call in advance. वो क्या आता है, call in advance. Call in advance का मतलब क्या होता है यार, अब देखिए जैसे Call in arrear था कि एक शेयर होल्डर था या फिर कुछ शेयर होल्डर थे कि उसने पैसे नहीं दिए, और Call in advance क्या होता है, Call in advance ये होता है कि कुछ शेयर होल्डर ने पैसे जल्दी दे दिए, कुछ शेयर होल्डर ने पैसे जल्दी दे दिए, यानी कि जैसे फर्स्ट कॉल का पैसा है और सेकंड कॉल का पैसा है उसने अलॉटमेंट में दे दिया, या सेकंड कॉल का पैसा फर्स्ट को फर्स्ट कॉल में दे दिया, या फर्स्ट कॉल का पैसा और सेकंड कॉल का उसने अलॉटमेंट में दे दिया, या फर्स्ट कॉल का अलॉटमेंट में दे दिया। तो इसी चीज को बोलते हैं हम Call in advance. इसी चीज को क्या बोलते हैं हम, Call in advance. देखिए जैसे आपको मैंने बताया था कि जो Call in arrear था वो आपके लिए क्या था, कंपनी के लिए नुकसान था। कंपनी के लिए क्या था, नुकसान, क्योंकि वहां पैसे नहीं मिल रहे थे। और जो Call in advance है इसमें कंपनी को पहले पैसे मिल रहे होते हैं, तो ये कंपनी के लिए फायदा होता है। तो जो कंपनी के लिए फायदा होता है वो कहाँ आएगा, क्रेडिट में। वो कहाँ आएगा, क्रेडिट में। जैसा आपको पता था Call in arrear नुकसान था वो डेबिट में आया था, और Call in arrear क्या आएगा, वो Call in advance किस में आएगा, क्रेडिट में आएगा। और ये भी आपका ड्यू के टाइम पे आएगा, ये भी किसके टाइम पे आएगा, ड्यू के, ओ सॉरी ड्यू के टाइम पे बोलते हैं मैंने गलती से, ये भी किसके टाइम पे आएगा, आपके रिसीव्ड के टाइम पे आएगा, ठीक है, ड्यू के टाइम पे नहीं आएगा, क्योंकि कोई आपको पैसा एडवांस दे रहा है ये भी कब पता चलेगा, जब आप उससे मांगोगे तब नहीं पता चलेगा, जब वो पैसे दे देगा ड्यू डेट में, ड्यू डेट में जब वो आपको पैसे दे देगा कि ये लो भैया, या फिर या फिर ये लो भाई सैलरी इस बार की दो महीने की एक साथ रख लो, ठीक है, एडवांस में। तो जब आपकी रिसीविंग की डेट आएगी ना तभी आपको पता चलता है कि Call in arrear हुआ है या फिर Call in advance में पैसे मिले हैं, Call in arrear हुआ है या फिर Call in advance में पैसे मिले हैं। इसके बाद Call in arrear का भी एक चीज आती है कि Call in arrear का भी, Call in advance का भी इंटरेस्ट देना पड़ता है आपको। और Call in advance पे मतलब कोई पर्सन राम श्याम मोहन है, उसमें से कोई एक, जैसे राम ने पैसे जल्दी दे दिए, अपने जो shares के थे वो पैसे उसने जल्दी दे दिए, तो उसके लिए उसे जो जल्दी पैसे देगा उसके लिए भी उसे इंटरेस्ट चुकाना पड़ता है, और जो इंटरेस्ट होता है वो कितना होता है, बारह परसेंट इंटरेस्ट चुकाना पड़ता है उसे। ये बात ध्यान रखिएगा, कितना इंटरेस्ट देना पड़ता है उसे, बारह परसेंट इंटरेस्ट देना पड़ता है। ये प्रीवियसली छह परसेंट था, प्रीवियसली कितना था, छह परसेंट, इसको याद करने की कोई जरूरत नहीं है, याद क्या करना है आपने, बारह परसेंट। ये भी एक नंबर के क्वेश्चन में आ सकता है एमसीक्यू में कि Call in advance का जो रेट होता है इंटरेस्ट चार्ज का वो कितना देना पड़ता है, वो तो वो ट्वेल्व परसेंट होता है, आपने ये बात ध्यान रखनी है, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन पे आ जाते हैं कि इसके बाद क्या आते हैं, क्वेश्चन पे आ जाते हैं Call in advance के, ठीक है। Call in advance का देखिए क्वेश्चन ये रहा आपके आगे, Call in advance का क्वेश्चन ये रहा कि आलोक लिमिटेड है, उसने सत्तर हजार shares इशू कर रहे हैं टेन ईच के, एप्लीकेशन दो की है, अलॉटमेंट चार की है, फर्स्ट कॉल एक रुपए की है और सेकंड कॉल तीन रुपए की है। अब इसमें क्या है कि निधि एक शेयर होल्डर है जिसने चार हजार shares होल्ड कर रखे थे, उसने एंटायर बैलेंस दे दिया अलॉटमेंट, अलॉटमेंट में। एंटायर बैलेंस अलॉटमेंट का मतलब क्या हुआ कि उसने जो फर्स्ट और सेकंड कॉल है ना, फर्स्ट और सेकंड कॉल है, इनका पैसा कहाँ दे दिया था, अलॉटमेंट में दे दिया था। फर्स्ट और सेकंड कॉल का पैसा कहाँ दे दिया था, अलॉटमेंट में, इन चार शेयर्स होल्डर ने। ये जो चार हजार shares थे जिस निधि के पास में, इन, इनका पैसा उसने कब दे दिया था, अलॉटमेंट में दे दिया था। तो इसकी एंट्री अब कैसे करेंगे हम, इसकी एंट्री भी बहुत ईजी है, ठीक है। तो देखिए कितने shares थे, सेवेंटी थे, और अलॉटमेंट कितने की थी, चार की। तो यहाँ पे सेवेंटी थाउजेंड इंटू फोर करेंगे, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट होता है, दो लाख अस्सी हज़ार आ जाएगा यहाँ पे, यहाँ पर भी दो लाख अस्सी हज़ार आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर आपने कैसे करना है, देखिए जो पैसा यहाँ अलॉटमेंट में लिखा हुआ है वो पैसा आप अलॉटमेंट में लिख देंगे। कितना पैसा मिलना चाहिए था आपको, दो लाख अस्सी हजार रुपये मिलना चाहिए था, तो यहाँ पर आप वो लिख दो कि दो लाख अस्सी हजार। अब कितने का पैसा आपको पहले मिल चुका है, कितने का पैसा आपको पहले मिल चुका है, आपने ये देखना है कितने रुपए का आपको पहले पैसे मिल चुका है। अब यहाँ पर बच्चे बहुत ज्यादा गलती करते हैं, यहाँ पर बहुत ज्यादा गलती करते हैं। जैसे कि चार हजार है तो वो क्या करेंगे, चार हजार की मल्टीप्लाई फोर से कर देंगे अलॉटमेंट के, मतलब जो अलॉटमेंट की कॉल होती है उससे मल्टीप्लाई कर देते हैं वो। पर मल्टीप्लाई यार इससे नहीं करनी हमें, क्योंकि इस वाली कॉल का तो पैसा हमें यहाँ मिलना ही था। जो ये निधि थी इसने जो अलॉटमेंट का पैसा वो यहाँ दे चुकी है। ये जो निधि शेयर होल्डर है टोटल में सत्तर में, जो सत्तर में उसके पास में चार हजार shares है, उसने उसका पैसा यहाँ पे दे चुके हैं। इसने किस चीज का पैसा दिया है, आगे वाली कॉलों का पैसा दिया है, ठीक है। इसने किस चीज का पैसा दिया है, मतलब किन कौन से अमाउंट का पैसा दिया है, जो ये फर्स्ट और सेकंड कॉल है ना, इनका पैसा उसने अलॉटमेंट में दिया है। तो ये कितने की थी, फर्स्ट कॉल एक रुपए की है और सेकंड कॉल तीन रुपए की है, तो टोटल कितना हो गया, चार रुपए। टोटल कितना हो गया, चार रुपए। तो यहां पर कितना आ जाएगा, चार हजार इंटू चार, चार हजार इंटू चार आ जाएगा आपका। यहां पर ये बात ध्यान रखिएगा। तो फोर फोर से कितना हो जाएगा, सिक्सटीन हो जाएगा।
तो दो लाख अस्सी हज़ार और सोलह हज़ार आपको ये हो गया आपके two lakh ninety six thousand, इतना पैसा आपको रिसीव हो गया यहाँ पर टोटल अलॉटमेंट में, ठीक है। यहाँ पर इसकी एंट्रीज खत्म नहीं होती है, यहाँ पर इसकी एंट्रीज खत्म नहीं होती है, क्योंकि देखिए अब निधि ने यहाँ पैसा तो दे दिया, कि कहाँ का पैसा दिया उसने, फर्स्ट कॉल का और सेकंड कॉल का, तो वहां पर भी तो कुछ ना कुछ आपको अफेक्ट दिखाना पड़ेगा। जो फर्स्ट और सेकंड कॉल है वहां पर भी आपको कुछ ना कुछ अफेक्ट दिखाना पड़ेगा। तो वहां पर भी आपको अफेक्ट दिखाने के लिए, मतलब कि जो उसने पैसा दे दिया है, अब ये दोबारा अगर वहां पे पैसा, इसका पैसा आपको राइट ऑफ करना है, मतलब एक तरह से राइट ऑफ मतलब क्या है, वहां से हटाना है, तो जो इसने पैसा यहाँ पे क्रेडिट करके दिखा रखा है ना, वहां पर आपको डेबिट करके दिखाना पड़ेगा उन दोनों कॉलों में, ठीक है। ड्यू की एंट्री तो देखिए सेम रहती है, ड्यू की एंट्री क्या रहेगी, सेम रहेगी। और जो Call in advance आपने पहले क्रेडिट करा था, वो दोनों कॉलों में अब आपको दोनों कॉलों में क्या करना पड़ेगा, रिसीव के टाइम पे डेबिट करना पड़ेगा, ठीक है। तो जैसे फर्स्ट कॉल है, फर्स्ट कॉल कितने रुपए की है, एक रुपए की, तो यहाँ पे सत्तर हजार इंटू एक आएगा, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा सत्तर हजार, यहाँ पर भी कितना आ जाएगा सत्तर हजार, ठीक है। यहाँ पर भी कितना आ जाएगा सत्तर हजार। अब इस सत्तर हजार में से आपको क्या दिखाना पड़ेगा, जो चार हजार है, जिस कॉल अलग अलग कॉल का अलग अलग हम माइनस करके दिखाते हैं, मतलब कि इतना पैसा हमें ऑलरेडी मिल चुका है, तो वहां पे से उसका अफेक्ट खत्म करके दिखाते हैं। तो चार हजार इंटू एक करोगे, यहाँ पर कितना आ जाएगा चार हजार, और सत्तर में से चार माइनस करोगे और कितना बचेगा आपके पास में सिक्सटी सिक्स थाउजेंड। यहाँ पर हमने ऐसा क्यों करा, यहाँ पर इसलिए ऐसा करा यार क्योंकि निधि ने यहाँ का पैसा पहले दे दिया था, उसके पास में चार हजार shares थे, तो चार हजार जो shares थे यहाँ पर टोटल में से सत्तर हजार में से वो पहले पैसा मिल चुका है हमें यहाँ पर सोलह हजार में, तो हम यहाँ पर से तो नहीं दिखाएंगे ना, यहाँ पर दिखा देंगे तो निधि को तो दोबारा पैसा देने पड़ जाएंगे, तो ऐसा नहीं करते हैं, इसलिए हम यहाँ पर क्या कर देते हैं, राइट ऑफ कर देते हैं। फिर जो शेयर सेकंड कॉल की एंट्री है, शेयर सेकंड कॉल की जो ड्यू की एंट्री है वो तो सेम रहेगी, share second call account debit to share capital, इसलिए मैंने यहाँ पर सेम लाइन लिख दी कि due entry same share second call की जैसे फर्स्ट कॉल की है। दो आपकी रिसीव की एंट्री है वहां पर हमें मतलब है, तो मेन यहाँ पर क्या करेंगे, लास्ट कॉल है आपकी तीन की, तो सेवेंटी इंटू क्या करना पड़ेगा आपको तीन, यानी कि दो लाख दस हजार आएगा यहाँ पे, दो लाख दस हजार आएगा। और यहाँ पर कितना आएगा, कितने की कॉल है ये, तीन की, तो फोर थ्री जा कितना हो जाता है ट्वेल्व, तो दो लाख दस में से आपने कितना हजार माइनस करना है, बारह हजार माइनस करना है, तो ये आ जाएगा आपका one lakh ninety eight thousand आपका रिसीव हो जाएगा। One lakh ninety eight thousand क्या हो जाएगा आपका रिसीव हो जाएगा। ये हो गया आपका Call in advance, ये क्या हो गया आपका Call in advance, ठीक है। आपका अभी premium का क्वेश्चन में भी आता है कि अब एक और चीज क्वेश्चन आता है, एक और क्वेश्चन आता है, मैं आपको बता देता हूं वो यहीं पे कि अगर वैसा क्वेश्चन आपके पास में आया तो आप क्या करेंगे, ठीक है। जैसे ये वाला क्वेश्चन है आपके पास में, फर्स्ट वाला क्वेश्चन है कि सुमित लिमिटेड ने 45,000 shares इशू करे थे at a premium of rupees two, एप्लीकेशन तीन की अलॉटमेंट दो की है, पर इंक्लूडिंग वो इसमें एक्सक्लूडिंग premium दो का है। फ़र्स्ट कॉल तीन की है और सेकंड कॉल तीन की है। तो यहाँ पर अब आप क्या करेंगे? यहाँ पर आपको क्या करना पड़ेगा, ये मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है? यहाँ पर इस वाले केस में आपको क्या करना पड़ेगा, आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, सिंपल सा एक चीज़ करनी है आपको। देखिए फ़र्स्ट कॉल यहाँ पर एक मान लेते हैं कि अमित अमित एक शेयर होल्डर है, क्या मान लेते हैं, इसी क्वेश्चन के आगे मान रहा हूँ, ठीक है? इस अमित एक शेयर होल्डर है जिसके पास में पाँच सौ shares हैं, कितने हैं, पाँच सौ shares हैं, और उसने अलॉटमेंट नहीं दिए। उसने क्या दिए, allotment and first both the calls नहीं दिए, बोथ the calls नहीं दिए। अमित एक शेयर होल्डर है, उसने क्या है, 500 shares हैं उसके पास में, और उसने allotment and both the calls नहीं दिए। तो बस शेयर कॉल, शेयर अलॉटमेंट की आपने एंट्री करनी है। ड्यू की तो देखो सेम रहेगी, ड्यू की एंट्री क्या रहती है, same. Share allotment account debit to share capital. Bank की एंट्री में क्या करोगे आप, बैंक अकाउंट डेबिट, ठीक है, बैंक अकाउंट डेबिट, क्योंकि इसकी एंट्री तो मैंने आपको बता दी थी, जो सिक्योरिटी premium की थी एंट्री वो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका था, ठीक है। सिक्योरिटी premium की जो एंट्री थी वो आपको मैंने ऑलरेडी बताई है कि सिक्योरिटी premium किसके टाइम पे आता है, ड्यू के टाइम पर आता है। सिक्योरिटी premium किसके टाइम पे आता है, ड्यू के टाइम पे आता है। जैसे आपने देखा हुआ है अलॉटमेंट की एंट्री है ना, यहाँ पर ड्यू आ रखा है, ठीक है, ड्यू के टाइम पे आ रखा है। तो इस वाले केस में क्या हो जाएगा कि ये पाँच हजार थे, क्या थे, पाँच हजार। चलो या फिर करके दिखाई देता हूँ। जो आपकी शेयर अलॉटमेंट अकाउंट है डेबिट हो जाएगा। देखो राइटिंग गड़बड़ है तो उसमें वो मत जानना, जोर मत डालना, कॉन्सेप्ट समझ लेना। Share allotment account debit to share capital account to S P R account, ठीक है, to S P R account. Forty five थे तो forty five thousand into two, forty five thousand into two, और यहाँ पर कितना आ जाएगा, एक लाख अस्सी हज़ार आ जाएगा। कितना आ जाएगा, एक लाख अस्सी हज़ार आ जाएगा। और यहाँ पे कितना आ जाएगा, नब्बे हज़ार, और यहाँ पर कितना आ जाएगा, नब्बे हज़ार। अब जब आप वो क्या कहते हैं रिसीव की एंट्री करेंगे और आपको arrear दिखाना है कि अमित एक शेयर होल्डर था, उसके पास 500 shares थे और उसने अमाउंट पे नहीं करी है, तो यहाँ पर अब आप कितने से दिखाएँगे, ये आपकी एंट्री हो गई। यहाँ पर कितना आना था, एक लाख अस्सी हजार आना था। यहाँ पर कितना आना था, एक लाख अस्सी हजार। अब कॉल इन एरर में आपको कितने से मल्टीप्लाई करके दिखानी है, आप क्या दो से मल्टीप्लाई करेंगे या फिर चार से? याद रखिएगा आपने यहाँ पे कॉल इन एरर में चार से ही मल्टीप्लाई करनी है, क्योंकि अगर आप किसी से ज्यादा पैसे मांग रहे हैं और अगर वो पैसे नहीं देता है उतने, तो याद रखिएगा उसने जितना आपने ज्यादा मांगे हैं आप उसके हिसाब से arrear दिखाएँगे। समझ लीजिए एक टीचर है, उसने बोला था कि फीस अगले महीने से हज़ार रुपये है, उसने एक महीने तो मतलब कि पहले हज़ार रुपये थी और आप टीचर ने क्या कर दी, बाद में बारह सौ रुपये फीस कर दी। उसने एक महीने की फीस तो दे दी बारह सौ रुपये, बट अगले महीने की नहीं दी। तो आप arrear हज़ार रुपये का नहीं दिखाएँगे, आप बारह सौ रुपये ही बोलेंगे कि उस स्टूडेंट ने मेरे बारह सौ रुपये नहीं दिए। तो यहाँ पर जब आप इंटू करके दिखाएँगे ना चार सौ की, तो चार सौ की चार से इंटू करनी पड़ेगी आपको। मतलब कि ये जो पाँच, ओ सॉरी, ये जो आपका पाँच, पाँच सौ शेयर होल्डर था ना, कि पाँच, जो पाँच सौ shares थे आपके पास में, मैंने गलती से वो चार सौ बोल दिया, पाँच सौ शेयर होल्डर थे, पाँच सौ एक शेयर थे अमित के पास में जिसने पैसे नहीं दिए थे, तो पाँच सौ इंटू आपको चार करना पड़ेगा, फाइव फोर जा दो हज़ार यहाँ पर आ जाएगा, एक लाख अस्सी में से माइनस करेंगे और ऊपर आ जाएगा। यानी कि अगर किसी शेयर होल्डर ने सिक्योरिटी premium के पैसे नहीं दिए हैं तो वो भी ऐड हो जाता है आपके arrear के टाइम पे, वो भी क्या हो जाता है आपके arrear के टाइम पे ऐड हो जाता है। ये बात आपने ध्यान रखनी है, ठीक है। इस वाली वीडियो के लिए इतना ही है। आगे वाली वीडियो में कल हम पढ़ेंगे और क्या कहते हैं प्रोराटा अलॉटमेंट। इस वाली वीडियो को अच्छे से देखना और अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर देना चैनल को और अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर भी कर देना।